वीर शहीद क्रांतिकारी उधम सिंह, इस नाम को भला कौन नहीं जानता। पंजाब के अमृतसर के जलियांवाला बाग में हुए नरसंहार से पूरे भारत में गुस्से की लहर फैल गई थी। इस घटना से हजारों लोग प्रभावित हुए थे, पर इस घटना से एक बच्चा इतना ज़्यादा गुस्से में था कि उसने जनरल डायर को जान से मारना अपने जीवन का उद्देश्य बना लिया था। ये बच्चा था सरदार उधम सिंह, जिसने अपनी आंखों से डायर की करतूत देखी थी। उनकी आंखें गवाह थी उन हजारों भारतीयों की हत्या का जो जनरल डायर के क्रूर आदेश के कारण घेर कर मार दी गई थी। उस दिन उधम सिंह ने जलियांवाला बाग की मिट्टी को हाथ में लेकर प्रतिज्ञा ली थी कि जनरल डायर और तत्कालीन पंजाब के गवर्नर को जरूर सबक सिखाएगा, और इसके लिए वो छोटी सी उम्र में ही क्रांतिकारियों के साथ शामिल हो गए। अपनी प्रतिज्ञा को पूरा करने के लिए सरदार उधम सिंह क्रांतिकारियों से चंदा इकट्ठा कर देश के बाहर चले गए। उन्होंने कई देशों की यात्रा की और देश में अंग्रेजी सरकार से लड़ने के लिए काफ़ी पैसे जुटाए। साथ ही वो अपनी प्रतिज्ञा को पूरा करने के लिए मेहनत करते रहे। इसी बीच उधम सिंह को पता चला कि उनके लंदन पहुंचने से पहले जनरल डायर बीमारी के चलते मर गया है। ऐसे में उन्होंने अपना पूरा ध्यान उस समय पंजाब के गवर्नर माइकल ओ डायर को मारने पर लगाया और अपनी ली गई प्रतिज्ञा को पूरा भी किया। 13 मार्च 1940 को रॉयल सेंट्रल एशियन सोसाइटी की लंदन में एक हॉल में बैठक थी। वहाँ माइकल ओ डायर भी स्पीकर के रूप में एक थे। उधम सिंह ने उस दिन अपनी रिवॉल्वर एक मोटी किताब में छुपाई और वहाँ पहुँच गए। बैठक के बाद उधम सिंह ने माइकल ओ डायर पर निशाना लगाया। उधम की चलाई हुई गोलियां डायर को लगी, जिससे उसकी तुरंत मौत हो गई। इसके साथ ही उधम सिंह ने अपनी प्रतिज्ञा पूरी की और जलियांवाला कांड का बदला भी लिया। उधम सिंह ने वहां से भागने की कोशिश नहीं की और गिरफ्तार हो गए। उन पर मुकदमा चलाया गया और फांसी की सज़ा सुनाई गई। ये थे हमारे वीर क्रांतिकारी शहीद उधम सिंह, जिन पर हमें गर्व है और हमें इनके जैसा बनना है। जय हिंद, जय भारत।